Hello दोस्तों, मैं चंद्रभान चंद्रा ब्लॉग में आपका स्वागत करता हूं। और आज मैं जर्नी करने जा रहा हूं आगरा से टनकपुर के लिए। ये हमारी बस खड़ी हुई है, इस बस से हम चलेंगे टनकपुर के लिए। ये शाम को 5:30 बजे ये बस यहाँ से चलेगी और सुबह 4 बजे टनकपुर पहुँचेगी।
दोस्तों, इस समय हम आगरा में यमुना नदी से गुजर रहे हैं और इससे आगे का वीडियो मैं नाइट में सही नहीं आएगा, इसलिए नहीं दिखाऊंगा। और मिलते हैं, अब मैं सुबह मिलूंगा आपको टनकपुर में।
ये देखिए शारदा नदी का कितना शुद्ध और साफ जल। चलो, हम इस समय टनकपुर टैक्सी स्टैंड पर हैं, जहां से ये शेयर में टैक्सियां जाती हैं। ये 50 रुपये पर सवारी लेते हैं। यहाँ टनकपुर से purnagiri की दूरी मात्र 24 किलोमीटर है। हेलो दोस्तों, इस समय हम purnagiri mandir के पास आ चुके हैं और टैक्सी से उतरने के बाद यहाँ से 3 किलोमीटर का जो रास्ता है वो पैदल का है। और देखते चलते हैं माँ के मंदिर के लिए। ये सीढ़ियों का रास्ता है मंदिर जाने के लिए और ये इस तरह से यात्रियों के रुकने के लिए साधन है। जय माँ purnagiri.
यहाँ पर होली के बाद मेला लगता है 1 महीने 2 महीने के लिए। उस दौरान यहाँ बहुत भीड़ होती है। 3 किलोमीटर की काफ़ी खड़ी चढ़ाई है और हम धीरे धीरे चल रहे हैं। ये हमारी वाइफ है, ये थक गई है, परेशान हो गई है, इसलिए थोड़ा आराम कर रहे हैं और फिर से चलेंगे।
ये वाली सब्जी उठा ले। मैं कैसे उठाऊंगा?
ये माँ purnagiri के रास्ते में भंडारा चल रहा है। ये purnagiri mandir का प्रवेश द्वार है। चलो चलते हैं।
ये रास्ते में झूठे का मंदिर है और आपको यहाँ भी दर्शन करने पड़ेंगे। इसके बारे में कहावत है कि ये किसी ने सोने का बोल करके पीतल का चढ़ाया था, तो उसके बाद ये यहाँ से उठा नहीं।
maa purnagiri mandir परिसर के आसपास जो भी रास्ता है 3 किलोमीटर का, उसमें कोई भी पानी की व्यवस्था नहीं है। और ये देखिए, आपको मैं दिखाता हूँ वाटर कूलर भी। ये देखिए वाटर कूलर भी बंद पड़े हुए हैं। चलो,
जल्दी पकड़ो यहाँ।
अच्छा।
प्रसाद चढ़ाओ ते प्रसाद दे झंडा ਮੈਨੂੰ ਫੜਾ ਦੇ, ਝੰਡਾ ਕਿੱਥੇ ਲਾ ਦਈਦਾ?
अच्छा,
ਹਾਂ ਫੜਾ ਖਿੱਚ ਕੇ। ਨਹੀਂ ਨਾ, ਇੱਥੇ ਕਈ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮਰਜ਼ੀ ਖੋਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਘੁੱਟ ਕੇ ਦੇਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਫਿਰ ਅਰਦਾਸ ਕਰਾ।
ये माँ purnagiri जो है 51 शक्तिपीठों में से है। यहाँ माँ सती का नाभि गिरा था, इसको purnagiri के नाम से जाना जाता है।
ये देखिए, maa purnagiri mandir की चोटी से मैंने शारदा नदी का वीडियो लिया है और देखिए कितनी ऊंचाई से शारदा नदी का कितना सुंदर रूप और विहंगम दृश्य आपके मन को मोह लेगा।
बहुत ही टेस्टी है चाय। रितु, कैसी लगी मैगी?
सही है।
सही है, अच्छी लग रही है। हम purnagiri mandir से दर्शन करके आ रहे हैं और ये आते समय देखिए कितनी सुंदर यहाँ प्राकृतिक सौंदर्य बिखरा हुआ है। हेलो दोस्तों, हमने maa purnagiri के दर्शन कर लिए हैं। भीड़ थी नहीं आज, बहुत अच्छे दर्शन हुए हैं। और इसी के साथ purnagiri वाला ये व्लॉग मैं यहीं विराम लगाता हूँ और मिलते हैं किसी और व्लॉग में। धन्यवाद।